हेलो किड्स, आज के इस वीडियो में हम adverbs के बारे में पढ़ेंगे। Adverbs क्या होते हैं? जो वर्ड वर्ब में कुछ ऐड करते हैं, मतलब जो वर्ड ये बताते हैं कि वर्ब मतलब कोई भी एक्शन, कोई भी काम जो किया जा रहा है वो किस तरह किया जा रहा है, उसको हम adverb बोलते हैं। जैसे कि कोई काम मान लीजिए रीडिंग हो रही है, पढ़ाई हो रही है, तो वो पढ़ाई कैसे हो रही है, या पढ़ाई कब हो रही है, या पढ़ाई किस जगह पर हो रही है। तो जो वर्ड ये बताते हैं कि वर्ब कैसे हो रहा है या कब हो रहा है या किस जगह पर हो रहा है, उन वर्ड्स को हम adverb बोलते हैं। अब adverb जो होते हैं, तो जो adverb हमें ये बताते हैं कि काम किस तरह हो रहा है, हाउ, हाउ क्वेश्चन का आंसर देते हैं, उन्हें हम adverbs ऑफ मैनर बोलते हैं। जैसे कि अब हम कुछ पिक्चर्स की सहायता से समझते हैं। जैसे टॉर्टोइज वॉक्स स्लोली। अब यहाँ पर टॉर्टोइज वॉक्स, ये वॉक्स वर्ब है कि टॉर्टोइज जो है वो चलता है, पर कैसे चलता है, हाउ, तो उसका आंसर हमें किस वर्ड से मिल रहा है, स्लोली। तो इससे हमें पता चल रहा है कि सेंटेंस में स्लोली जो है वो adverb की तरह काम कर रहा है। ये हमें वर्ब के बारे में बता रहा है कि वर्ब कैसे हुआ। हम एक और एग्जांपल देखते हैं, जैसे दिव्या राइट्स नीटली। अब दिव्या राइट्स, राइट्स जो है वो वर्ब है कि दिव्या लिखती है, पर कैसे लिखती है, नीटली। हाउ का आंसर हमें मिल रहा है नीटली वर्ड से, तो यहाँ पर नीटली जो है वो adverb की तरह काम कर रहा है। तो इस तरह के adverbs को हम adverb ऑफ मैनर्स बोलते हैं। नेक्स्ट adverb होता है जो हमें टाइम के बारे में बताता है कि कोई भी जो वर्ब हो रहा है, कोई एक्शन लिया जा रहा है, वो कब हो रहा है। जैसे he goes to school daily, तो यहाँ पर जो डेली वर्ड है इससे हमें पता चल रहा है कि वो कब स्कूल जाता है, रोज़ाना जाता है, डेली जाता है। तो यहाँ पर डेली adverb हो गया, इसको हम adverb ऑफ टाइम बोलते हैं। Next sentence, I drew the picture yesterday. यहाँ पर पिक्चर में एक लड़की पिक्चर बना रही है, तो हम उसको यस्टरडे, तो यस्टरडे पिक्चर कब बना रही है, यस्टरडे। तो यहाँ पर यस्टरडे हमें व्हेन क्वेश्चन का आंसर दे रहा है कि जो वर्ब हो रहा है, जो ड्राइंग हो रही है, वो कब हो रही है, कल हो रही है। तो इस तरह के adverbs को हम adverb ऑफ टाइम बोलते हैं। अब कुछ adverbs होते हैं जो हमें ये बताते हैं कि वर्ब जो है, एक्शन जो लिया जा रहा है वो कहाँ पर लिया जा रहा है, वेयर क्वेश्चन का आंसर देते हैं, प्लेस बताते हैं। उस तरह के adverb को हम adverb ऑफ प्लेस बोलते हैं। इन जैसे गर्ल इज प्लेइंग इनसाइड, तो इनसाइड वर्ड से हमें ये पता चल रहा है कि गर्ल जो है वो कहाँ पर खेल रही है, अंदर खेल रही है। द बॉयज़ प्ले आउटसाइड, आउटसाइड वर्ड से हमें क्या पता चल रहा है कि लड़के कहाँ खेल रहे हैं, बाहर की तरफ खेल रहे हैं। तो ऐसे वर्ड जो हमें ये बताते हैं कि वर्ब कहाँ पर हो रहा है या वर्ब के प्लेस के बारे में बताते हैं, उन्हें हम adverb ऑफ प्लेस बोलते हैं। अब हम कुछ adverbs को बनाना सीखेंगे कि किस तरह से हम adverbs को अलग-अलग तरीकों से स्पेलिंग में चेंज कर कर बनाते हैं। जैसे केयरफुल, केयरफुल में हम एल वाई ऐड कर देते हैं तो adverb हो जाता है केयरफुली। जब हम केयरफुल को adverb के जैसे यूज़ करना होगा तो हम यूज़ करेंगे केयरफुली। ब्यूटीफुल का ब्यूटीफुल्ली। इन कुछ वर्ब्स ऐसे, कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जिनमें हम लास्ट में एल वाई लगाकर उसका adverb बनाते हैं, जैसे स्लो का स्लोली, स्वीट का स्वीटली। अब कुछ वर्ड्स ऐसे होते हैं जो वाई से एंड होते हैं, जैसे स्टीडी, एंग्री, हैप्पी, लेजी। उसमें हम वाई को हटा करके एल वाई ऐड कर देते हैं, I L Y add कर देते हैं। जैसे स्टीडी का स्टीडीली, इसमें हमने स्टीडी में से वाई हटा दिया और I L Y add कर दिया। हैप्पी का हैप्पीली, एंग्री का एंग्रीली, लेज़ी का लेजीली। इस तरह से हम कुछ वर्ड्स को adverb में चेंज करते हैं। अब कुछ वर्ड ऐसे होते हैं जो वाई से एंड होते हैं लेकिन उनसे पहले कोई वॉवेल होता है, जैसे कि ई, ए ई आई ओ यू। ये वॉवेल जब होते हैं वाई से पहले तो हमें उसमें सिर्फ वाई ऐड करना होता है, जिनके लास्ट में एल ई होता है, जैसे जेंटल, कंफर्टेबल, आइडल। तो इसमें एबली, कंफर्टेबली, हमें उसमें सिर्फ लास्ट में ई हटा करके वाई ऐड करना होता है। इस तरह से हम adverb बनाते हैं। तो अब हम कुछ एग्जाम्पल्स की हेल्प से और ज़्यादा अच्छी तरह से समझेंगे। डू यू वर्क नीटली, तो इसमें adverb क्या है? नीटली। इसमें हमें कैसे पता चल रहा है कि काम कैसे हो रहा है, नीटली हो रहा है, तो यहाँ पे adverb of manner हो गया। नेक्स्ट, she sings softly, तो सॉफ्टली वर्ड से हमें पता चल रहा है कि वो कैसा गा रही है, सॉफ्टली गा रही है। The horse runs swiftly, my friend walks quickly. तो जिस वर्ड से हमें पता चल रहा है कि वर्ब किस तरह हो रहा है, जैसे she sings sweetly, I danced happily in my brother's wedding, the child cried loudly. तो इस तरह से जो वर्ड हमें ये बता रहे हैं कि वर्ब किस तरह हो रहा है, उसको हम adverb of manner बोलते हैं। अब हम कुछ और adverbs को देखते हैं। यू सैंग, हम क्या लिखेंगे स्वीट का स्वीटली।
Sweetly at the party. अब हम कुछ और Examples देखेंगे। He signed the paper willingly, हम इसमें एल वाई ऐड कर देंगे। The children run fastly, she write neatly. तो इस तरह से हम इनके adverbs बनाते हैं। अब हम कुछ और adverbs देखते हैं। I did my sums smartly, we ate quietly, चुपचाप खाया। She talked loudly, I wrote a letter correctly, my sister draws beautifully. इस तरह से हम अलग-अलग adverbs को यूज़ कर सकते हैं अलग-अलग सेंटेंस में मीनिंग को समझकर। अब हम कुछ adverbs को मार्क करते हैं, जैसे ब्रेवली, नीटली, सैडली, क्विकली, सॉफ्टली। तो इस तरह से हम अलग-अलग वर्ड्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो बच्चों, ये था हमारे adverb के बारे में कि adverb क्या होता है और किस तरह से हम adverb सेंटेंस में यूज़ करते हैं और कैसे वर्ड को हम adverb में चेंज करते हैं।